Chhatrapati Shivaji Maharaj, जिसके दर्शन किसी को भी आसानी से नहीं मिलते थे, वे कैसे दिखाई देते हैं, कैसे बोलते हैं, इसकी जानकारी दुश्मन को बहुत मेहनत से मिलती थी। पर कुछ फिरंगी लोग थे जिन्हें महाराज के दर्शन बड़े ही आसान तरीके से हुए। जी हाँ, बॉम्बे प्रांत का गवर्नर हेनरी ऑक्सेंडर जैसे प्रसिद्ध लोग थे जिन्होंने महाराज से मिलने का वर्णन अपनी किताब में किया था। पर हेनरी के अलावा एक इंसान ऐसा भी था जो खुद फिरंगी था, पर औरंगजेब का बड़ा खास आदमी भी था। जी हाँ, आपने सही पहचाना, मनुची। इन्होंने सोलहवीं सदी का पूरा इतिहास सही ढंग से लिखा था। अपने अंतिम समय में उन्होंने मुगलों की नौकरी छोड़ दी थी। इसके पीछे भी एक वजह थी, उस पर किसी और दिन वीडियो पेश किया जाएगा। आज हम बात करेंगे कि मनुची को महाराज के दर्शन कैसे हुए थे। मनुची और महाराज की मुलाकात हुई तब वे 24 साल के थे। इसके अलावा वे कुछ मात्र फिरंगियों में से थे जिन्हें हिंदुस्तानी भाषा अच्छी तरह से समझ और बोलने आती थी। इस कारण से छत्रपति शिवाजी महाराज क्या बोल रहे हैं ये मनुची को समझ आ गया था। ये किस्सा जून और जुलाई के बीच 1665 के वक्त का था। छत्रपति शिवाजी महाराज पर jaisingh ने काबू पा लिया और जल्द ही दोनों की मुलाकात भी शुरू हुई। एक दिन मनुची, jaisingh और एक ब्राह्मण व्यक्ति ताश खेल रहे थे। आपको बता दूं कि मनुची को jaisingh ने राजदूत के रूप में अपने साथ रखा था, जो उनके लिए प्रतिनिधि का काम भी करता था। उस वक्त खबर मिली कि शिवराय jaisingh से मिलने आ रहे हैं। जैसे ही महाराज छावनी में आए, पहली नजर उस फिरंगी उर्फ मनुची पर पड़ी। मनुची ने भी महाराज को कभी देखा नहीं था। महाराज जैसे अंदर आए वैसे तीनों खड़े हो गए। महाराज ने jaisingh से पूछा कि ये इंसान कौन है। इस पर jaisingh ने महाराज से झूठ बोलते हुए कहा कि मनुची किसी यूरोप देश का राजा है। इस पर महाराज सोच में पड़ गए। उन्होंने सोचकर कहा कि उनके पास भी खूब सारे फिरंगी हैं, पर उनसे ये इंसान बहुत अलग दिख रहा है। jaisingh की झूठी बात से मनुची भी समझ गए कि वे उन्हें महाराज के सामने सम्मान देना चाहते हैं। jaisingh की बात से मनुची भी सावधान हो गए और आगे की बात शुरू हुई। मनुची ने महाराज से धर्म और यूरोप की बात की। साथ ही मनुची ने यूरोप के कुछ राजाओं का वर्णन भी किया। इस पर महाराज की राय क्या थी वो उन्होंने अपनी किताब mogul india में लिखी है।
मनुची के अनुसार महाराज को ये जानकारी थी कि पूरे यूरोप में पोर्चुगीज के अलावा और कोई राजा नहीं है। इस किस्से के बाद पुरंदर की संधि हुई थी। पर यहाँ एक और जानकारी देना चाहेंगे। जिस वक्त मुगल सेना को पता चला कि महाराज ने संधि करने का फैसला किया है, तब एक खलबली सी मच गई, क्योंकि jaisingh से मिलने खुद महाराज आने वाले थे। ऐसे में मुगल फौज में संदेह पैदा हुआ कि छत्रपति शिवाजी महाराज पूरी सेना के साथ उन पर आक्रमण करने आएंगे, पर दुर्भाग्य से ऐसा कुछ हुआ नहीं।